आपके पास आ रही हूँ मैं रितु चौधरी जी किसान आंदोलन की वक्त देखा था किस तरह से आप उनके साथ खड़े रहे उस आंदोलन में अब पहलवानों को भी खाप पंचायतों का साथ मिल रहा है किसानों का साथ मिल रहा है क्या वही दर्शोदिशा इस बार भी नजर आएगी कॉंग्रस की कितनी दूर तक ले जाने की तैयारी में आप लोग दिख रहे हैं कॉंग्रस दिख रही है इस आंदोलन को देखें पहली बात तो मैं इसमें एक चीज़ के लिए कर देना चाहती हूँ कि एक बेटियों के साथ एक अत्याचार हुआ एक ज्याक्ति हुए है उसके खिराब पहले तो F.I.R. नहीं दर्श करी जाती है सुप्रीम कोट के दखल से F.I.R. दर्श करी जाती है और F.I.R. दर्श कर दे के बाद भी पुलिस का रवया जो है बहुत शर्म नाख है जिस व्यक्ति को ठादे के अंदर खलाफों के पीछे होना चाहिए वो व्यक्ति जो है संचद बावन के इन्योगरेशन प्रोग्राम में बाकारदा अतिती बन कर जाता है तो वहाँ पर जो वह है सैम दिल्ली पुलिस ज़सको सबस्कों अंदर करना चाहिए था उन सब्सक्राइब ने गया है कि यहां पर बेटियों के साथ जाती हुई है, वहां पर केवल जाती के बात होनी चाहिए कि अगर इस पर कोई इल्गाम लगा है और इस बेस्टी पर अपया अर्दज है, तो क्यों नहीं पुलिस इस पर कारवाई करते हुए, उसके जात करती है, जब फॉक्स लगा हुआ है, जय चाहिए कि वेख़ी कार राज़ी से उखाव इस लगाव इस बेस्टी हुआ है। आपको समारते हैं, तो क्या उनको यह नहीं लगता कि यह व्यक्ति क्या मोदी जी की छवी के उपर इतना भारी हो गया या उनको केवल इस व्यक्ति को जेल में डाल देने से, क्या उनको इतना बड़ा राजमितिक तुक्सान हो जाएगा, दूसरे बात, इससे पहले, जब भा मामला है, ये राजपूत का मामला है, ये यूपी का मामला है, ये हर्याडा का मामला है, ये खाप का मामला है, क्या पहले भी इस तरह के मुद्धे उठे थे क्या, ये अभी क्यों उठ रहे हैं, जब कि भाजपा की सरकार है, क्यों इस फिशे को बटका दे की कोशिश की जा यह हक्ती मांग है कि उस दोशी को सजा देने के लिए ये पूरा जो है बेटियों के लिए लेकिन कॉंग्रेस का क्या स्टेंड है रितु जी कॉंग्रेस का क्या स्टेंड कि बेटियों के साथ अत्याचार होगा तो हम लोग खड़े होंगे सर कटने तक खड़े होंगे मरने तक खड़े होंगे और बेटियों को नयाए दिला के रहेंगे मोधी जी गलक्षावी निकाल दे भाजबाई अपनी गलक्षावी दिमाग से निकाल दे कि बेटियों को तूसते हम्दम नेंगे